Hello friends, welcome to Kirti's Creations. कुछ दिनों पहले मैंने वडोदरा गुजरात के craft material के शॉप का हॉल आपके साथ शेयर किया था। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ Indore मध्य प्रदेश के craft material शॉप का हॉल। ये सारा decorativecraft material मैंने कहाँ से ख़रीदा है, उस दुकान का नाम और एड्रेस मैं लास्ट में मेंशन करने वाली हूँ और उसके साथ ये चीज़ों के प्राइजेस भी मैं बताने वाली हूँ, तो इसीलिए वीडियो बिल्कुल मिस मत करना, लास्ट तक देखना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा वीडियो। चलिए स्टार्ट करते हैं इस पहले आइटम से, जो है कौरी शेल बैंगल। इस बैंगल के ऊपर रियल कौरी शेल्स लगाई गई है और कलर्ड वूल से इसके ऊपर रैप किया है और उसके ऊपर गोटा लेस से रैप किया गया है। इसमें बहुत सारे कलर ऑप्शंस अवेलेबल है, green, red, pink, orange etcetera. इसका यूज़ हम कैंडल होल्डर्स बनाने के लिए कर सकते हैं और नवरात्रि में नवरात्रि के आउटफिट पर हम एज अ बैंगल भी इसको पहन सकते हैं। ये बहुत अच्छा लुक देता है। इसका पर पीस प्राइस है around fifty rupees. Next item है ये शुभ लाभ के कटआउट्स, जो कि बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी में अवेलेबल है। आप देख सकते हैं इसके ऊपर होल्स दिए गए हैं, ऊपर और नीचे भी होल्स दिए गए हैं। ऊपर हम रिंग लटकाकर और नीचे भी मोती और कोई भी हैंगिंग्स लटकाकर इसका वॉल हैंगिंग अच्छे से बना सकते हैं। पीछे के साइड से ऐसे दिखता है। इसके पर पेयर का प्राइस है around hundred to one twenty rupees. इसमें बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल थे, पर ये मुझे सबसे अच्छे लगे तो मैंने ये परचेज़ कर लिए थे। नेक्स्ट आइटम है ये कटोरिया, जिनके ऊपर मल्टी कलर वूल से वर्क किया गया है, उसके ऊपर गोटा लेस से भी वर्क किया गया है और वाइट और गोल्डन मोती से डेकोरेट किया गया है। इनका यूज़ भी हम वॉल हैंगिंग, तोरण या एनी क्राफ्ट आइटम में हम कर सकते हैं। इनका प्राइस है around ten rupees per piece. Next item है ये गोल्डन बैंगल्स, जो कि सर्कल और स्क्वायर शेप में अवेलेबल है। बैंगल्स के ऊपर गोटा लेस से रैपिंग की गई है और उसके ऊपर गोल्डन बीड्स अटैच किए गए हैं। इसका फिनिशिंग भी आप देख सकते हैं, बहुत अच्छा है। इनका यूज़ भी हम कैंडल होल्डर्स बनाने के लिए कर सकते हैं, या तो हम इसका यूज़ वॉल हैंगिंग्स, तोरण इत्यादि बनाने में कर सकते हैं। इनका पर पीस प्राइस है अराउंड ट्वेंटी फाइव रुपीज़।
सेम इसके जैसे ही ये बैंगल्स अवेलेबल हैं, जिनके ऊपर भी गोटा लेस से रैपिंग की गई है, पर इसमें वाइट और गोल्डन मोती से वर्क किया गया है। इनका प्राइस भी सेम ही है। इसके साथ मल्टी कलर में भी ये बैंगल्स अवेलेबल है और सिंगल कलर में भी ये बैंगल्स अवेलेबल है। नेक्स्ट आइटम है ये मोती की बैंगल्स, जिनके ऊपर बारीक मोतियों से रैपिंग वर्क किया गया है। इसमें दो टाइप्स अवेलेबल है, एक प्लेन वाइट मोती में और एक गोल्डन प्लस वाइट मोती में। इनका यूज़ भी हम कैंडल होल्डर्स बनाने में, वॉल हैंगिंग बनाने में, तोरण बनाने में इत्यादि में कर सकते हैं। इनका पर पीस प्राइस है around thirty rupees. Next item है ये वुडन एमडीएफ प्लेट्स, जो कि सर्कुलर शेप में है और इसकी फिनिशिंग भी बहुत अच्छी है, क्वालिटी भी अच्छी है। इसका यूज़ हम प्लेटर्स बनाने में कर सकते हैं। इसके ऊपर कोई भी आर्ट वर्क किया जा सकता है। हम पेंटिंग कर सकते हैं या मिरर आर्ट कर सकते हैं या हल्दी कुमकुम प्लेटर बना सकते हैं। मल्टी यूज़ के लिए ये बहुत अच्छा ऑप्शन है और इसका पर पीस प्राइस है अराउंड फिफ्टीन रुपीज़। इसमें बहुत सारे साइज़ अवेलेबल है, जैसे जैसे साइज़ बढ़ता जाएगा प्राइस वैसे भी चेंज होती जाएगी। नेक्स्ट आइटम है ये रिंग्स, जिसके ऊपर वुलन वर्क, गोटा वर्क, बीड्स वर्क इत्यादि किया गया है और ये दिखने में भी बहुत अच्छे लगते हैं। इसमें बहुत कलर ऑप्शंस अवेलेबल है, pink, red, green, yellow etcetera. और इसका यूज़ हम प्लेटर बनाने में भी कर सकते हैं। इससे पहले जो मैंने एमडीएफ का बेस दिखाया था, वो एमडीएफ के बेस हम डेकोरेट कर सक, कर सकते हैं और उसके ऊपर ये ऐसे चिपका कर हम प्लेटर बना सकते हैं, जो कि शादियों में नहीं तो त्योहारों में बहुत अच्छे से काम में आएगा। और ये रिंग्स का पर पीस प्राइस है अराउंड फोर्टी फिफ्टी रुपीज़। जैसे साइज़ बढ़ता जाएगा वैसे प्राइस चेंज होती जाएगी। इसमें बहुत सारे डिफरेंट डिज़ाइंस भी अवेलेबल है। ये रिंग्स जिसके ऊपर सिर्फ गोटा लेस का यूज़ किया गया है, ऐसी प्लेन गोल्डन रिंग्स भी अवेलेबल है और ये साइज़ और इससे बड़े साइज़ में भी अवेलेबल है। और इसमें ये बड़े साइज़ वाले रिंग भी अवेलेबल है, जिनका यूज़ हम डेकोरेटिव आइटम्स में कर सकते हैं, जैसे कि हम ड्रीम कैचर बना सकते हैं, नहीं तो बिग थाली बना सकते हैं, जिसका यूज़ हम शादी में वगैरह कर सकते हैं। डेकोरेटिव कैंडल होल्डर्स बनाने के लिए ये कटोरियाँ काम आती है। ये डज़न का पैक है, per pack price rupees around hundred.
नेक्स्ट आइटम है ये वुलन चक्री, जिसके ऊपर वूल से रैपिंग की गई है और उसके ऊपर गोल्डन गोटा लेस से रैपिंग की गई है। इनका यूज़ हम बहुत सारे क्राफ्ट आइटम्स बनाने में कर सकते हैं। हम सिंपली इसके ऊपर ये कैंडल की कटोरी स्टिक करके कैंडल होल्डर बना सकते हैं। इनका यूज़ हम वॉल हैंगिंग्स, तोरण आदि बनाने में कर सकते हैं। इनका पर पीस प्राइस है अराउंड फिफ्टीन रुपीज़। इसमें बहुत सारे कलर ऑप्शंस अवेलेबल है, red, yellow, pink, orange, green etcetera. Next item है ये ऑफ वाइट पर्ल्स, जिनका यूज़ हम ज्वेलरी क्राफ्ट आइटम्स में कहीं भी कर सकते हैं। ये हर जगह काम आते हैं। इसमें वाइट या ऑफ वाइट कलर भी अवेलेबल है। ये आधा किलो का पैक है और इसका प्राइस है around two fifty to three hundred rupees पर हाफ के जी। इसमें फोर एम एम से लेकर बारह एम एम तक साइजेस अवेलेबल है। नेक्स्ट आइटम है ये एलिफेंट्स, जिनका यूज़ हम कैंडल होल्डर्स, वॉल हैंगिंग्स या कोई भी डेकोरेटिव आइटम बनाने में कर सकते हैं। आजकल हल्दी प्लेटर्स या रिंग सेरेमनी प्लेटर्स इत्यादि बनाने में भी इसका यूज़ हम कर सकते हैं। इनकी क्वालिटी बहुत अच्छी है और गोटा लेस से इसके ऊपर भी वर्क किया गया है। इसका पर पीस प्राइस है अराउंड थर्टी रुपीज़। इसमें बहुत सारे कलर ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं, पर फ़िलहाल तो मुझे यही एक कलर मिला तो मैंने ये सारे परचेज़ कर लिए थे। नेक्स्ट आइटम है ये इलास्टिक का थ्रेड, जिसका साइज़ पॉइंट एट एम एम है और ये कोई भी माला पिरोने में हम इसका यूज़ कर सकते हैं। ये दस का पैक है और पर पीस मुझे around twenty to twenty five rupees इतना पड़ा है। नेक्स्ट है ये बॉन्डफिक्स क्लियर ग्लू। ये जो हम क्राफ्ट आइटम्स जो बनाते हैं उसको चिपकाने के लिए ये बहुत ही अच्छा है और क्योंकि ये क्लियर ग्लू है तो फिनिशिंग भी अच्छी दिखती है, क्योंकि हम जो चिपकाते हैं उसके ऊपर एक्स्ट्रा वाला ग्लू नहीं दिखता है और ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग ग्लू है, तो आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं।
ये है Indore का craft material शॉप, जहाँ से मैंने ये मटेरियल परचेज़ किया है। आप भी वहाँ से ये मटेरियल परचेज़ कर सकते हैं।
आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो please like, share and subscribe to my channel. और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मेरे चैनल पर आगे भी आते रहेंगे, तो इसीलिए मेरे चैनल के साथ जुड़े रहिए और अगली ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस में हमारी मुलाकात होगी। तब तक के लिए धन्यवाद। Thanks for watching.